problem है, अंदर solution है डारक महता का उलटा चश्मा डारक महता का उलटा चश्मा डारक भाई, डारक भाई पच्चे खेलने हैं ख्रिकेट रोज खिर्कियों के खाम दोट जाते हैं अज वोड़ी इसे प्ले इसे प्लेजर रिकॉर्ड तोड जाते हैं दारक महता का उल्टा चश्मा काम दिन रात गरवाती मेरे सास मुझे रोस बताती है ठीक से साफकान अर दिल में प्रेम हो तो सास मा बन जाती है अच्छा वह हो सास मा प्राब्लम्स तो है सोब के साथ बस नजर ये की है बात दारक महता का उल्टा चश्मा दारक महता का उल्टा चश्मा कारग महता का उलता चेश्मा क्या क्या यह यह टपू कबसे मुझे देख के ऐसे असे हस रहा है नहीं दादाजी चलो ना मुझे बहुत दीन दारी है कर शुबह मुझे जल्दी उठा है चलो टेक आज़ एक मिनट क्यों सुबह जल्दी क्यों उठा है यह सुबह जल्दी उठने उसमें तुझे क्या पॉबलन है? तुकुद तो जल्दी उठता नही ऐ घAD, जा के सोजा और तुभी सुबह जल्दी उठना च्या च्या उत्ददद Bless अवब नाइटमी तु मेर्ट बेटा गरनेट पापा आप कर दो दूरे तुरे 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 तो बोल कल सुपे का तेरा क्या प्लान है बोल यह कैसे बोलोगा यहाथ हट तो हट दाईए नहीं पॉल लोल तेरे दीमाग में क्या खिचनी पक रही है क्या प्लान है तेरा प्रहल की अड़ा हईसे अघ्या चुन्दर अजी ति खुम 220 एंपक्र मुझाटे भगर नहीं रहे सकता मेने वैसे यह एक ड। पू उतनी आसानी से हार मान इरे शक्ता ऑल कल शफ़बह तुझे जलदी की इपना है का आप्ता जल जाए का इसका मतलब कल शुबभी है जरूर के कार नमा करने बोलय है बोल टपू क्या करने वालए कल शुबभी तो टपू बोलो ने मेटिया बोला वर्ने तुम्हारे पापा राज बूर नहीं पैंगे और मुझे भी नहीं सोने दिगग है बोलो मेटा, बोला मम्मी कल सुबह पता छल जाएगा कल सुबह क्या पता छल जाएगा बॉल बॉल सुबह तुछा चल्दी क्यों उठने आ है तेच्छ ठीच किया पोब्लम के है तुझे है? अरे माबाप अपने बच्चों को शुबह जल्दी उठने के संस्कार देते है और यहा तेरा बेटा अपने आप शुबह जल्दी उठना चाता है तो तू उसे डांड डांड के पूछ रहा है बहुं जल्दी क्यों उठना है? बहुत बहुत नहीं है अरे कैसा भाब है तू? जा जाके सोजा जाल टपू कल सुभा यह टपू कल सुभे जरूर कोई बड़ा अंगामा करेगा अगो होने को कोईन का असबता है कुछ ने आप अप सोजा यह सब ठित्रो जागा अरे कैसा सुभ बट्सुनाने तरे कल सुभे यह जब आप सुभे यह बट्सुनाने यह बट्सुनाने जे दे-दे-दे-दे-दे-दे-दे-दे-दे. इसे सुबे सुबे नोटिस बोर्ड पर क्या लिखा है? चीता हुनी. वारनिंग. चीता लब, बीरे लब, बीरे अब, सोडी, डॉक्टर हाथी, मेंता साब, हाइर बाइ, अरो सब लग जल्दी बाहर हाओ अब पपु की हो गया, और स्वेरे मुर्गे की तरह कुपडू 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 के हो कर रहा अरे भाइ सोडी, ये नोटीस बोड पर जो लिखा है ना वो तू पड़ेगा तो भी कबूतर की तरह फड़ाने लगेगा अब भी बिड़े तोने ऐसा क्या लिख देला नोटीस बोड के ऊपर? मुझे कुछ नहीं मालूम जिठा लाल, हाँ अरे एक मिनिट पोपटलाल गूड मुझे कुछ पता नहीं मतलब तुम खुदी लिखा है खुदी बूल गए अरे भाइ मैंने कुछ नहीं लिखा जिठा लाल तो फिर किसने क्या लिखा है पोपटलाल पड़ो तो साही तपू सेना ने लिखा है अरे हाँ, कल टपू बोल रहा था के सुबह पता चलेगा अरे पड़ भाइ, पड़ जल्दी क्या लिखा नोटिस बोड के उपर अरे पड़लाल जल्दी पड़ो, क्या देह रहे? पड़ता हो भाइ, पड़ता हो माध्वी, जैसे रोज सुबह सुरज का निकलना तै है, वैसे ये गड़ा परिवार का रोज एक नया कांड करना तै है नाई तै? ने, काई ने, काई ने अरे भाइ, पड़ला तुम पड़ो तुम मन में मत पड़ो, जोर से पड़ो अरे, पड़ता हो भाइ, तुम शांत रहोगे ता पड़ूगे ना मै चेतावनी, वार्निंग, साउधान अपपू, ये तीनों शब्दों का आर तेक ही होता है ना हाँ तो तीन अलग-अलग शब्द क्यो लिखे पोट पे? मैंने लिखाई ये मैं तो सिम जो लिखा है वह पड़ रहाँ ना अरे, कहां पड़ रहो यार, तुम टाइम फेस करें पूरा पड़ो ना एक बार में पड़ता हो, पड़ता हो मैता साभ चेतावनी वार्निंग साउधान अरे, वह हो किया पड़, आगे पड़ो पड़ता हो भाई, पड़ता हो जेठालाल जरा शांती रखो हमारे प्यारे पैरेंट्स और सभी अंकल अंटी टपू सैना ने अपने फ्यूचर और केरियर के लिए और बड़े क्रिकेटर बनने के लिए एक सीजन क्रिकेट की मामूली डिमान की थी वो भी सिर्फ 15,000 की टपू सैना ने आपको कितना समझाया पटाया, बिंदी की, सोचने का वक्त भी दिया और आप सभी ने हम पर बड़े होने की दादागिरी करके हमें निराश कर दिया हमारी सारी कोशिशे नाकाम्याब होने पर हमें मजबूरन हमारी मांगे मनवा ने ये आखरी आगे कामेंटर बाजू वाले बोर्ट पर पढ़ता हो पढ़ता हो अधुर भी लिखा है पर सॉलिड दाव खेलना पढ़ रहा है तपू सैना आज से दीक आठ बजे से अपनी डिमान पूरी करने भू खड़ताल पर बैठ रही है भूほど है। भू खड़ताल भू खड़ताल और जब तक हमारी मांगे पूरी नहीं होगी तब तक टपू सैना भू खड़ताल पर रहेätगे आपकी one and only टपू सैना आपकी one and only टपू सैना एक भो, बढतेयर मुझे मालूम ही था क्या? तुम्हें मालूम्दा जेठालाग? आयययो अरा मतलाब तल रात को माध दया से यही क्या रहा था कि यह टपू सुबा जरूर कई नो के बड़ा हंगामा करेगा बोल रहा हो ना यह सब टपू की कारस्थानी है यह भाई मातवे बाभी जरा समझावा है काई इसको बोलो अपना चस्मा बदला था सोच भी बदलेगी हर बार टपू की गलती नजर आती है अरा भाई सोनू भी तो टपू सेना में सामिल है ना असिस्टन विंग कमांडर ओ जेठालाल आत्मारा में कितम सच कह रहा है टपू सेना का लीडर टपू है ना अरा एयर भाई आप बबीता जी के हस्बंड है कभी तो समझदरी के बात केजिया बबीता जी क्या अरे जेठालाल भिड़ा एयर तुम लोग तो बच्चों से भी गए बितो यहां क्या बात हो रही है और तुम फिर लड़ना चुरू हो गए अरे अभी बच्चों का मसला है पहले उस पर बात कर ले और क्या आप लोग बच्चों के बार में तो सोचिए इस उमार में यह लोग भूखारताल कैसे करेंगे यही बात है बिल्कुल, बिल्कुल तपु की पापा, आप तपु को मना लो मैं तपु को भूखा नहीं देद तपु की है प्लेज अहो, आप भूखारताल शुरू होने से पहले ही खतम करवा दो ओय रोशन, हमारा गोगी पुतर भूखा रहे यह मैं परदाश्त नहीं करूँगा रोशन, तू मारा उपर सान आवरी घुसा घुसा ठाही रहे हो तू तू तो ऐसे कह रहे है जिसे मैंने को की से कहा है भूखा रहने को कुमल हमारे खंदान में तो भूखे रहने की परंपरा ही नहीं है फिर गोली यह परंपरा क्यों तोड़ रहा है यह तो गलत बात है ना अब पर तपू से न है कहां अरे तपू से न और कितना खाओगे लगता बहुत दिनों से भूखे हो कितने दिन से क्या हम सभी अभी अपने घर से कनाष्टा करके आए हाँ ओहो घर से मेरे दुकान ते काते आते नास्ता तो हजाम होगा ना नहीं अग्दुल भाई अब आट बजी से अपू से ना भूख हड़ा करने वाली है सीजन क्रिकेट के लिए अरे लेकिन क्यों अरे क्या और दो तिन पैकेट वेफर के दे दो हाँ खाओ भाई खाओ मुझे क्या है मुझे तब माल बेचने से मतला मैं लो खाओ लो है तुम लो एक दम पेट गर के खालो आप अरे क्या नहीं तुम नहीं तुम आप खाली कर दी गया तू फिर मैं खालू आप उकरदाल में आप उके अब बू करतार करने में मजा जाएगा हाँ अबदुल भाई डश्मिंदो ना यह सब यहां अच्छा ही लगता है अरे अरे वाँ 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 मेरे अरे चोटे सडी अरे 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 तो यह गद्धि वाला पिचे क्यों नहीं आया अरे वो दिख गद्धि वाला आग्या अरे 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 पुल इंतिजाम वाँ अरे अरे बाई बिल देगा कॉन अरे हमारे खातर में लिख दो अरे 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 खेता वज भय खो 멜pi आगि अरे आगा करे सुनतर अरे डियुके शिह स्टिक आपके तों हैज डा इने व्रकनर में कहिंगा है अर्षा कै रच में ही आपके तोंसे है आपके टाले यह थाो फो झातए अब क्या मापी है तपो याशब का बूखरताल के लिए मंदब पापा पंद कर बंद कर आपने भूखड़ताल हाँ ओ मतलब आप में सीजन क्रिकेट केट लाकर दे रहे हो अरा नहीं तो तपु जेन भी भूखड़ताल घतम नहीं करें नहीं मतलब नहीं तपु आप साथ हो जाल प्रेश गुस्टा बद के जिप लाइग नहीं तपु तो बच्चा है ना समधिया तुम तो समध दार हो तुम समधदारी से काम लो सही बात है हाँ जिठाजी आप ज़रा मिचारी से काम लीजी परिपकभण रदह समधदारी नहीं को एस भालभब या ठीक है, मैं समध्धारी से काम लेता हूँ वभी तजी, लेकिन कैसे समध्धारी से काम लो? यह बच्चे लोग सीजन बॉल से क्रिकट खरने के लिए भू खर्ताल कर रहे हैं, यह कोई बात हुए? नocarी तक है? हमारे जमाने में होग अच्चे काम के लिए लिए नयाए पाने के लिए हर्ताल करते थे और यह राद ऒेगो तपु झवढ़े ना को और सीजन बॉल से खुड को हिंजर के लिए और दूसरों को हिंजर करने के लिए भू हर्ताल कर जाएगा तभी की शेफ्टी का पूरा ख्याल दखा जाएगा हाँ क्या से रखो के खड़ा अब क्या हम सोसाइटी में ये ग्लॉज, पैड, हेलमेट ये सब पहन के गुमे बराबर तब है हाँ तपुजेना मैं तो कहता हूँ भूख हर्ताल खतम करो और खाना खाने की हरताल करो मतलब मेरा मतलब है कि हम पेरेंट जब तक नहीं मान जाते हैं तब तक तुम लोग खाते रहो खाते रहो, खाते रहो क्यों गोली बेटा सही बात है कि नहीं ये भी शलेगा, नहीं गोली नहीं चलेगा नहीं शलेगा हाँ हाँ टपू बेटा हाथियं का रहे है अब लोग भूगटल मत करो बेटा हाँ और क्या है गोली बेटा एक बार तुम सीजन बॉल से खेले बगए रह पाओ लेकिन खाये बिनना नहीं हाँ हाँ हे बोरो को रहे मम्मी मैं बूखा रह सकता हूँ क्यू फरेंड्स लेज़ गोली वी कैन एंड वी विल विन बढ़ी देभभभी वी कैन वी विल विन का मतलब यह है कि टपू से न को विश्वास है कि वो भूखे रह सकते हैं और भूखे रह कर ही उन की जीत होगी करेक्ट तपू पापा, अगर आप हमारी बात मानने वाले हो, तो ही हम से बात कीजिए। अरे? पर्मा में क्योंकि हम लोग ज्यादा बोलेंगे, तो ज्यादा भूख लगेगी, और ज्यादा एनर्जी वेस्ट होगी अरे? अरे? मेरा गोगी टोबी छोटा पर है, वो किसे बूख करेगा? रोशन जरब समझाओनी बावा अभी मनातों मेरी जान तपुस सेना हमें मनाने के लिए तुम लोगोंने भूख अड़ाल किया ला वहाती परा ऐसे ही होता है जैसे जहर को जहर काटा ना ऐसे भूख अर्ताल को भूख अर्ताल काटेगी अभाई सोडी, प्लीज तू रहने दे और हम लोग भूख अर्ताल क्या कैसी भी अर्ताल कर लें इन बच्चों के तेवर देख के लगता निया कि लोग मानेंगे हम मैदा साब वी कैन और वी विल विन मतला वही ना? सेम, सेम, सेम सोनो माबाप से हख पाने के लिए टपुसिना की भूख अरतान? अच्छा अच्छा कॉंसा हाँ, कि शुद्द्द आगाउ पना है मातर का है माधवी तुमको बोला था ना मेने कि इसको टपुसिना की ताथ मत खेलने दो तुमने बोला था कि बच्चों को प्यार से संजाओ मापआप के कट्रों दिनने का बच्चों पर बुरा असर होता है देख लिए असर। श्ष। वो बाद में लड़ें के पेले इन की भूख अड़ताल तो खतम करवाई है मतलब क्या टपू शेना की बाद ता मान ला मात भी पार में हम् ने ने जेठा भी मेरा हिसा मतलब नहीं है यह टपू के पापा आप मनता है कि यह लोग बलत है और आप सही है लेकिन यह लोग बुखे रहे यह हम से नहीं देखा जाएगा अरे दया जे चालाल तुम देखो लो बच्चे कैसे जित पे अड़ेवे हमारे समझाने से समझ रहे है क्या हमारे डाट का असर रहा है क्या यह लोग डाट से नहीं समझेंगे नहीं दूसरे तरीके से समझाना पड़ेगा समझदारी से काम लेना पड़ेगा मैतासाइब मैतासाब मैतासाब को समझाने दो मैतासाब समझा और समझा देखो बच्चों में क्या कहता हूँ अबच्छी क्या हुआ क्या हुआ मेरी सॉरी दोस्तों मैं भूल गया के स्त्री हट बाल हट और राज हट इनके सामने किसी की नहीं चलती यहर यह अईडिया क्या है मेरे पास एक आइडिया है जिससे टपू सेना की भूखड़ता यह खतम हो जाएगी बोला भाई बोला जल्दी बोला मैं बापू जी को जाके बात करता हूं चपू बापू जी की बात मनना नहीं कर पाएगा सही बात है अरे वहां क्या बात है ममरल ने गया डाल ने बहुत दिने के बाद अकल वाली बात ही की है बया अभी तुम लोगों की भूखटल खटम दोस्तों क्रिकेट का फाइनल मैच हो आखरी बॉल हो भरपूर रोमाच और आखरी बॉल पर लेना हो एक रन और इसी एक रन लेने के लिए बैट्समेन के खिलाफ वो रन आउट की अपील और फैसला छोड़ दिया जाए थर्ड अमपार के हाथों में कैसा होगा माहूल ठीक वैसा ही माहूल अभी गोकल धाम में है टपूसेना की अरदाल अपने चरम पे है और माबाब भी जुकने के मूड में नहीं है और फैसला छोड़ दिया गया है थर्ड अमपार यानि की चंपक चाचा के हाथों में अब इस भूख अरदाल के खिलाफ ज जीत किसकी होगी और हार किसकी होगी टपूसेना जीतेगी या माबाब जीतेंगे मुझे नहीं पता लेकिन इतना जरूर पता है कि टपूसेना को सीजन क्रिकट किट से खेलने का मौका मिले ना मिले लेकिन हम लोग अपने हास सिकी बॉल से आप के टेंशन का विकट जरूर देख एक अनुमिया हो एक एक आप प्रश बेस्टाव करना सब्सक्राइब एक जायए डेकिन थो ऑपल भी टीन के जो प्रश खूपार प्रश्वेक सेढ़ा आप